Hello friends, welcome to Study147। आज के वीडियो में हम Daily Current Affairs से 2024 को कवर करेंगे, जिसमें 10 जनवरी 2024 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन हैं इनको हम डिटेल से कवर करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रवासी भारतीय दिवस यानी कि एनआरआई डे यह कब मनाया गया? राइट आंसर है 9 जनवरी को। यहीं पे आपको एक और बात ध्यान रखनी है कि एक होता है अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस, तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस है ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है 18 दिसंबर को। तो दोनों में कंफ्यूज मत होना कि 18 दिसंबर को तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस, लेकिन प्रवासी भारतीय दिवस यह 9 जनवरी को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है यह 9 जनवरी को? क्योंकि 9 जनवरी सन 1915 को महात्मा गांधी यह दक्षिणी अफ्रीका से भारत आए थे, इसीलिए प्रवासी दिवस यह 9 जनवरी को मनाया जाता है और इसकी शुरुआत 2003 से हुई थी। यदि इस बार की इसकी थीम की बात की जाए तो प्रवासी अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदार, ये हो जाएंगी इस बार की थीम। यहीं पे यदि महात्मा गांधी की बात की जाए तो महात्मा गांधी इनका जन्म 2 अक्टूबर सन अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था पोरबंदर गुजरात के अंदर, इसीलिए प्रतिवर्ष 2 अक्टूबर को अहिंसा दिवस मनाया जाता है। महात्मा गांधी ने साउथ अफ्रीका के अंदर नटाल कांग्रेस की स्थापना की थी सन अठारह सौ चौरानवे में, और महात्मा गांधी इनको राष्ट्रपति कहकर संबोधित किया था सुभाष चंद्र बोस के द्वारा सन उन्नीस सौ चौवालीस में। महात्मा गांधी इनको महात्मा की उपाधि गुरु रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा दी गई। नेक्स्ट है कराची अधिवेशन जो 1931 के अंदर हुआ था और इसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, और इसी अधिवेशन के अंदर महात्मा गांधी को काले झंडे दिखाए गए थे। पूना पैक्ट की बात की जाए तो यह 1932 में हुआ था यरवदा जेल के अंदर। एक तो महात्मा गांधी थे और एक थे भीमराव अंबेडकर, इन दोनों के मध्य गांधी ने पोस्ट डेटेड चेक यह क्रिप्स मिशन 1942 को कहा था। हिंद स्वराज की बात की जाए तो यह महात्मा गांधी की पुस्तक है और महात्मा गांधी ने 1924 के बेलगाम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। 7 अगस्त 1905 को बंगाल विभाजन, इसके विरोध के अंदर स्वदेशी आंदोलन शुरू किया गया। नेक्स्ट है 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था अमृतसर के अंदर, और 5 फरवरी 1920 में असहयोग आंदोलन हुआ था और इसमें महात्मा गांधी ने केसर ए हिंद की उपाधि त्याग दी। 1922 के अंदर चौरा चौरी कांड हुआ, इसके बाद में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था। असहयोग आंदोलन को स्थगित किया था चौरा चौरी कांड के अंदर, और चौरा चौरी कांड यह 5 फरवरी 1922 को हुआ था। इस दिन गोरखपुर उत्तर प्रदेश के अंदर जो प्रदर्शनकारी थे इन्होंने थाने में आग लगा दी थी।
नेक्स्ट है चंपारण सत्याग्रह है, यह 1917 में शुरू हुआ। अहमदाबाद मिल मजदूर सत्याग्रह 1918 में और सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चीन के शोधार्थी जहाज पर किसने प्रतिबंध लगाया है? राइट आंसर है श्रीलंका के द्वारा। तो अभी हाल ही में श्रीलंका ने रिसर्च के नाम पर चीन की गुप्तचर नौकाओं पर एक वर्ष के लिए अपने बंदरगाहों पर आने पर प्रतिबंध लगा दिया। शोध के नाम पर चीन अपनी नौका श्रीलंका के बंदरगाह पर खड़ी करने का प्रयास करता था। इसी के चलते श्रीलंका ने एक साल तक चीन के जहाज को हिंद महासागर में शोध करने पर प्रतिबंध लगाया है। नेक्स्ट बात की जाए यहीं पे चीन के पास में विश्व का सबसे बड़ा सिंगल डिस्क रेडियो टेलीस्कोप है जिसका नाम है तियान आन और इसका चीनी भाषा में अर्थ होता है स्वर्ग की आंख। एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप की बात की जाए तो यह उत्तराखंड के देवस्थल के अंदर स्थापित किया गया। एक है लीगो प्रोजेक्ट जिसको भारत के अंदर महाराष्ट्र के हिंगोली के अंदर स्थापित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अर्धसैनिक बलों के आधिकारिक संचार और दस्तावेज साझा करने के लिए कौन सा ऐप विकसित किया? तो इसका राइट आंसर है सैंड्स ऐप के द्वारा। तो अभी पहले क्या होता था, जैसे व्हाट्सएप के द्वारा जो भी अर्धसैनिक बल है यह अपने दस्तावेज साझा करते थे तो इनका क्या होता था, लीक होने का डर रहता था। तो इसी को कम करने के लिए जो अर्धसैनिक बल है इनको दस्तावेजों को साझा करने के लिए एक सैंड्स ऐप को लॉन्च किया गया है। यहीं पे बात की जाए, एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया था जिसका नाम था फिस्ट सॉफ्टवेयर और इसको इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया था। किसके लिए? रॉकेट या फिर उपग्रह की डिजाइन के लिए। नेक्स्ट है भूमि राशि पोर्टल जिसको सड़क परिवहन मंत्रालय ने शुरू किया। ई अमृत पोर्टल को नीति आयोग ने शुरू किया था ई व्हीकल को बढ़ावा देने के लिए। निदान पोर्टल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने शुरू किया। उद्गम पोर्टल आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ने शुरू किया था और यह लावारिस धन के वारिसों का पता लगाने के लिए इसको शुरू किया गया। प्रोजेक्ट उद्भव यह भारतीय सेना के द्वारा शुरू किया गया। सारथी एप्लीकेशन इसको सेबी ने लॉन्च किया था और सेबी की स्थापना सन 1988 के अंदर हुई थी, लेकिन इसका अधिनियम आया था सन उन्नीस सौ बानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर है 5 जनवरी को। तो प्रतिवर्ष 5 जनवरी को राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया जाता है। यहीं पे बात की जाए कि मेट्रोमैन ऑफ इंडिया यह श्रीधरन को कहा जाता है। Tiger man of India Kailash Sakhla को कहा जाता है। Waterman of India doctor Rajendra Singh को कहते हैं। मिसाइल वुमन के नाम से टेसी थॉमस को जानते हैं, जबकि मिसाइल मैन के नाम से डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को जाना जाता है। बर्डमैन ऑफ इंडिया की बात की जाए तो यह है डॉक्टर सलीम अली। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो की बात की जाए तो यह कोलकाता के अंदर हुगली नदी के नीचे शुरू की गई थी और भारत की पहली मेट्रो यह कोलकाता के अंदर शुरू हुई थी सन उन्नीस सौ चौरासी के अंदर, 1984 में इसकी शुरुआत की गई। भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो यह दिल्ली में शुरू की गई।
नेक्स्ट यहीं पे हम कुछ जनवरी माह के इंपॉर्टेंट दिवस को कवर करेंगे, जैसे 1 जनवरी को प्रतिवर्ष डीआरडीओ स्थापना दिवस मनाया जाता है, 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस, 5 जनवरी को राष्ट्रीय पक्षी दिवस, 9 जनवरी को एनआरआई दिवस या फिर प्रवासी भारतीय दिवस, जबकि अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? 18 दिसंबर को। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस, 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस, 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाते हैं, 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस, 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस या फिर राष्ट्रीय पर्यटन दिवस और 30 जनवरी को मनाया जाता है शहीद दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सेबी के नए कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राम मोहन राव को, जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है राम मोहन राव, जो कि सेबी के नए कार्यकारी निदेशक बन गए। यहीं पे बात की जाए सेबी की, यानी कि security exchange board of India, जिसकी स्थापना 1988 में हुई थी, लेकिन इसका अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में आया था। मुख्यालय इसका मुंबई के अंदर स्थित है। यदि इसके वर्तमान में अध्यक्ष की बात की जाए तो माधवीपुरी बुच यह इसकी अध्यक्ष है और सेबी की स्थापना यह फेरवानी समिति की सिफारिश पर हुई थी। नेक्स्ट है, वित्तीय बाजार का रेगुलेशन यह तो आरबीआई के द्वारा किया जाता है, लेकिन जो पूंजी बाजार है इसका रेगुलेशन सेबी के द्वारा किया जाता है। और एक और ध्यान रखना है, गरीबी का दुष्चक्र यह नरकृष्ण ने दिया था। नेक्स्ट है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में आया, आपदा प्रबंधन संरक्षण आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 में आया था, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 में आया था, लेकिन इसको लागू 2020 में किया गया। शिक्षा का अधिकार 2009 में, जबकि सूचना का जो अधिकार है यह 2005 के अंदर आया था। तो एक तो है राइट टू एजुकेशन, यह तो 2009 के अंदर, और एक है आरटीआई, यह आया था 2005 में। सेबी का अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में, लेकिन इसकी स्थापना 1988 में हुई थी। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में, जैव विविधता संरक्षण अधिनियम 2002 के अंदर, और सतत विकास के ऊपर पहला सम्मेलन यह 1972 के अंदर हुआ था स्टॉकहोम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय ओलंपिक संघ के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रघुराम अय्यर। रघुराम अय्यर यह भारतीय ओलंपिक संघ के सीईओ बन चुके हैं। यहीं पे यदि बात की जाए ओलंपिक की, तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति इसका गठन 23 जून सन अठारह सौ चौरानवे के अंदर किया था, जबकि पहला ओलंपिक यह अठारह सौ छियानवे के अंदर एथेंस ग्रीस में आयोजित किया गया। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस 23 जून को मनाया जाता है, क्योंकि 23 जून सन अठारह सौ चौरानवे में इसकी स्थापना की गई थी। मुख्यालय इसका ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष है वर्तमान में थॉमस बोक, जबकि भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष है नरेंद्र बत्रा।
नेक्स्ट है टोक्यो ओलंपिक की बात की जाए तो टोक्यो ओलंपिक 2020 के अंदर इनका आयोजन किया गया था और इसके उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक थे मनप्रीत सिंह और मैरी कॉम, जबकि इसका जो समापन समारोह हुआ था इसमें भारत के ध्वजवाहक थे बजरंग पूनिया। टोक्यो ओलंपिक 2020 का शुभंकर था मीराई तोबा। पदक तालिका की बात की जाए तो अमेरिका ने 39 गोल्ड मेडल जीते थे और कुल 113 पदक जीते थे। चीन के द्वारा 38 गोल्ड मेडल जबकि कुल 88 मेडल जीते गए और जापान ने जीते थे 27 गोल्ड मेडल और कुल अट्ठावन मेडल। यहीं पे यदि भारत की बात की जाए तो भारत का इस पदक तालिका के अंदर 48वें नंबर का स्थान है, जिसमें भारत ने एक गोल्ड मेडल, दो सिल्वर मेडल और चार ब्रॉन्ज मेडल जीते थे। इस प्रकार से टोटल सात पदक यह जीते गए थे अपने देश भारत के द्वारा। यहीं पे बात की जाए कि ये जो सात मेडल है यह कौन-कौन से खिलाड़ी ने जीते थे, तो नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में गोल्ड मेडल, मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग में सिल्वर मेडल, रवि दहिया ने कुश्ती के अंदर सिल्वर मेडल जीता, पीवी सिंधु ने बैडमिंटन के अंदर कांस्य पदक, लवलीना बोरगोहेन के द्वारा मुक्केबाजी के अंदर कांस्य पदक, पुरुष हॉकी टीम ने हॉकी के अंदर कांस्य पदक जीता और बजरंग पूनिया इन्होंने भी कुश्ती के अंदर कांस्य पदक जीता था। और एक और बात ध्यान रखनी है, ओलंपिक के अंदर जो फ्लेम ऑफ होप है यानी कि आशा की ज्वाला, यह जलाकर उस देश को दी जाती है जो कि अगली बार ओलंपिक की मेजबानी करेगा। तो टोक्यो ओलंपिक 2020 के अंदर फ्लेम ऑफ होप यह पेरिस को दी गई, क्योंकि अगला जो ओलंपिक है सन 2024 के अंदर यह पेरिस फ्रांस के द्वारा आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशियाई विकास बैंक के कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? राइट आंसर है विकासशील, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर, जो कि एशियाई विकास बैंक के कार्यकारी अध्यक्ष बन चुके हैं। बात की जाए यहाँ पे एडीबी की, यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक की, इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ छियासठ के अंदर हुई थी। मुख्यालय है मनीला फिलीपींस के अंदर। अध्यक्ष की बात की जाए तो मत्सुगुहु असकावा यह हो जाएंगे इसके अध्यक्ष, जबकि वर्तमान में इसके उपाध्यक्ष है फातिमा यास्मीन और इसके अंदर टोटल अड़सठ सदस्य देश है। बात कर लेते हैं यहीं पे हम आरबीआई की। आरबीआई की स्थापना यंग हिल्टन आयोग की सिफारिश पर हुई थी और जो यंग हिल्टन आयोग है इसको शाही आयोग भी कहते हैं। आरबीआई के लिए 1934 में अधिनियम आया था, लेकिन इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई। मुख्यालय है इसका मुंबई के अंदर। मुख्यालय इसका उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर कोलकाता से मुंबई में स्थानांतरित किया गया। नेक्स्ट है, प्रथम गवर्नर की बात की जाए तो ऑसबॉर्न स्मिथ इसके प्रथम गवर्नर है, जबकि प्रथम भारतीय गवर्नर यह है सी डी देशमुख। वर्तमान गवर्नर की बात की जाए तो शक्तिकांत दास है, जो कि इसके 25वें नंबर के गवर्नर हैं। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी सन उन्नीस सौ उनचास को किया गया। इसके यदि प्रतीक चिन्ह की बात की जाए तो ताड़ का वृक्ष इसका प्रतीक चिन्ह है। और आरबीआई के एकमात्र गवर्नर थे जो कि प्रधानमंत्री बने, यह थे डॉक्टर मनमोहन सिंह।
नेक्स्ट हम 9 जनवरी के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। हाल ही में किस देश के ज्वालामुखी माउंट लावोटोवी लाकी लाकी में भयंकर विस्फोट हुआ? राइट आंसर है इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में क्रिकेट इतिहास के सबसे कम समय में पूरा होने वाले टेस्ट मैच की विजेता टीम कौन सी है? राइट आंसर है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत रेडियो टेलीस्कोप प्रोजेक्ट साको में शामिल हुआ, तो इसकी स्थापना कहाँ की गई? राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका में। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में पहली बार मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम कहाँ पे प्रारंभ हुए हैं? राइट आंसर है दीव के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में डिजिटल शेंगेन वीजा जारी करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा बना है? राइट आंसर है फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मोटे अनाजों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना कहाँ प्रारंभ की गई? राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश राज्य के अंदर। लास्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में ब्रिक्स सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश के द्वारा की जाएगी? राइट आंसर है रूस के द्वारा। तो ये था आज का हमारा एक इंपॉर्टेंट वीडियो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही हमारे YouTube channel Study147 को Subscribe कीजिए। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। जल्द ही मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।